दोस्तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि टूब वाले टायर और टूबलेस टायर में क्या डिफरेंस होता है और दोनու traffic से कौन है जादा बहतर तो चलिये दोस्तो शुरू करते दोस्तो एक टूबड टायर में जेनरली एक रबड का टायर होता है एक metallic rim होती है और इनके bीच में लगे होती है पतली rubber की tube दोस्तों इसी tube में हवा भरी जाती है और यही tube tire को उसका आकार देती है वहीं एक tubeless tire में भी मौझ Judith होती है एक rubber की tire metallic rim पर इसमें इन दोनों के बीच में किसी तरह की कोई tube नहीं होती है हवा भरी जाती है इस टायर और रिम के बीच में जब हवा को इस टायर में भरा जाता है तो ये रिम और टायर मिलके बनाते हैं एक airtight lock जिससे हवा टायर के बाहर नहीं निकल पाती है दोस्तो आप सभी यह जरूर जानते ही होंगे कि टायर्स का सबसे बड़ा दोश्मन होता है पंक्चर तो दोस्तों अगर टूबलेस टायर में घुच जाये किसी तरह की कीव और ये हो जाये पंक्चर तो ऐसी कंडिशन में इन में से हवा बहुत ही ते ये से निकलने लगती है और ये बहुत जादा दूरी तय नहीं कर पाता है वहीं एक टूबलेस टायर पंक्चर होने के बाद भी आसानी से कई किलोमेटर तक की दूरी को तै कर सकता है तो दोस्तो अगर आप पंचर रिपेर की बात करें तो एक ट्यूबलेस टायर का पंचर बड़ी ही आसानी से लगाया जा सकता है और ये ट्यूब्ड टायर की तुलना में काफी सस्ता बैठता है दोस्तो वहीं अगर हमें टूब्ड टायर के पंक्चर रिपेर के बात करें तो ये प्रक्रिया काफी लंबी होती है सबसे पहले टायर से टूब को निकालना होता है फिर टूब में हवा भनी होती है और फिर उस ट्यूब को पानी के टब में डाल करें चेक करना होता है कि पंचर कहां पर है और फिर उस पंचर को रिपेर करना होता है ये प्रक्रिया काफी लंबी होती है और ट्यूबलेस टायर के रिपेर की तो नमे थोड़ी ज़ादा खडची ली भी दोस्तो टूबलेस टाइर्स में चूब ना होनी की वज़े से इनका वज़न टूब वाले टायरों से कुछ कम होता है जिसका सीधा असर गाड़ी की माइलज पर दिखता है दोस्तों जिस चीज के जितने जादा फायदे वो चीज उतनी महंगी इसलिए टूबलेस टायर टूबले टायर की तुलना में थोड़े से जादा महंगे आते हैं